दाल के साथ आपने सरसों भाजी, मेथी भाजी, पालक भाजी आपने कई बार खाई होगी, लेकिन अगर आपने कभी इस तरीके से अरबी के पत्ते की दाल नहीं बनाई है ना तो एक बार ज़रूर बनाइएगा। इसके आगे सारे दाल फीके लगेंगे और ये खास करके बारिश में ही बनाई जाती है। तो सबसे क्या पहले क्या करना है, आपको पत्ते ले लेने हैं। डंठल की भी सब्जी मैं अपलोड कर दूंगी, आप उसे भी जाके देख सकते हैं। तो ये डंठल की मैं नहीं, आज आज मैं पत्ते की रेसिपी बताने वाली हूँ। तो बहुत सारी मेरे पास अरबी की रेसिपी पड़ी है, अगर नहीं देखा है तो जाके देख सकते हैं। तो ये देखिए अच्छी तरह से अगर मुलायम पत्ते हैं तो आराम से ले सकते हैं, अगर बड़े साइज़ के पत्ते हैं जैसे मैंने लिया है तो आपको ये देखिए जैसे आप उल्टे करना है और ये जो बीच बीच के रेसे हैं ना उसे आपको हटा देने हैं, तना वगैरह है ना उसे हटा देना है। इससे क्या हो जाएंगे, आप जब अरबी की ये सब्जी बनाएंगे ना तो बिल्कुल भी खराब नहीं होगी। तो ये तरीका आप ज़रूर अपनाइएगा और अच्छी तरह से छोटे छोटे टुकड़े में कट करके तैयार कर लीजिएगा। सबसे पहले इसे धो के साफ कर लीजिएगा, उसके बाद इसे कट करेंगे ना तो बहुत ही आसानी होगी और ज़्यादा एक्स्ट्रा आपको मेहनत भी नहीं करनी पड़ेगी। तो ये देखिए पतले पतले रेसे से बिल्कुल छोटे छोटे टुकड़े में आपको कट कर लेना है, जैसे मैं कर रही हूँ बस इसी तरह से आपको कट करके तैयार कर लेना है। अब चलिए इसकी रेसिपी कैसे बनाते हैं, बहुत ही टेस्टी वाली, बिल्कुल ही kharas से रहित, एक भी kharas नहीं होगी और इसका जो टेस्ट है ना बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। इसे आप बाजरे की रोटी के साथ, मक्के की रोटी के साथ या फिर सिंपल गेहूं के रोटी के साथ खाएंगे ना तो बहुत ही टेस्टी लगती है। तो देखिए मैंने प्रेशर कुकर का इस्तेमाल किया है, सभी को मैंने इसमें डाल दिया है। उसके बाद क्या करना, अगर भिगो के रखे हैं तो ठीक है, नहीं तो चना दाल को आपको डायरेक्ट डाल देना है। अगर डायरेक्ट डाल रहे हैं, सूखे वाले हैं, तो आपको पाँच से छः सीटी आने तक इसे अच्छी तरह से पका लेना है। और भिगो के किए हैं तो मैं गैस की फ्लेम थोड़ी सी मीडियम रखनी है और आराम से पका लेना है। नमक डाल देना है, हल्दी डाल देना है और पानी अच्छी तरह से आपको अच्छी तरह से ये देखिए अरबी के पत्ते डूब जाने चाहिए हल्के से और चने दाल अच्छी तरह से डूब जाने चाहिए और पाँच से छः सीटी इसे लगा के आप तैयार कर सकते हैं। तो ये देखिए पाँच से छः सीटी हो चुके हैं। अब चलिए आगे की इसकी तैयारी कर लेते हैं। तो सबसे पहले आपको एक बड़े सी बर्तन लेने हैं और उसमें मैंने डाल दिया तेल। अब तेल डालने के बाद आपको एक चम्मच डाल देना है जीरा और दो से तीन लहसुन की कलियों को अच्छी तरह से छोटे छोटे टुकड़े में कट करके डालना है। टेस्ट बढ़ाने के लिए आपको डाल देनी है हरी वाली मिर्च। उसके बाद एक अच्छी तरह से आपको प्याज कट करके डालना है। प्याज से इसका जो फ्लेवर है ना बहुत ही ज़्यादा आता है। उसके बाद आपको टमाटर है तो टमाटर डाल दीजिएगा, इससे kharas आपकी नहीं होगी। अगर टमाटर नहीं है तो आपको क्या इस्तेमाल करना वो भी मैं तरीका बताने वाली हूँ। तो थोड़ा सा आपको अदरक ज़रूर डालना है, अदरक से इसका टेस्ट कई गुना बढ़ जाता है। और सभी चीज़ों को डाल के आपको लगातार भूनते रहना है, बिल्कुल ही अच्छी तरह से भून चलना चाहिए, जैसे कि टमाटर अच्छी तरह से गल जाने चाहिए और प्याज भी हल्का सा भून के सौंधी सौंधी खुशबू आ जानी चाहिए। ये देखिए अच्छी तरह से मैं चला रही हूँ लगातार और चला के अच्छी तरह से भून ले रही हूँ। उसके बाद अब टेस्ट बढ़ाने के लिए आपको क्या करना है, तो थोड़े से मैंने डाल दिए हैं इसमें करी पत्ता, अगर है तो ज़रूर डालिएगा, बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आता है। तो हल्के से मैंने करी पत्ता डाला है और फिर से मैं लगातार चला रही हूँ। देखिए प्याज भी अच्छी तरह से गल चुके हैं, टमाटर भी अच्छी तरह से गल चुके हैं। गैस की फ्लेम बिल्कुल ही लो कर दी है। उसके बाद मैंने डाल दिए हैं थोड़े से मसाले। ये देखिए धनिया पाउडर मैंने डाला है, थोड़ा सा जीरा का पाउडर डाला है, आधा चम्मच से भी आधा आपको ये सब चीज़ इस्तेमाल करना है जिससे इसका टेस्ट बढ़ जाएगा। अगर आप अरबी की मात्रा ज़्यादा ले रहे हैं, पत्ते की मात्रा ज़्यादा ले रहे हैं, दाल की मात्रा ज़्यादा ले रहे हैं तो आपको मात्रा बढ़ा देनी पड़ेगी। लगभग मैंने पचहत्तर ग्राम दाल लिए हैं, बस उसी की क्वांटिटी में मैं बता रही हूँ। अगर आप ज़्यादा मात्रा में दाल बना रहे हैं तो मसाले की जो मात्रा है ना वो आपको बढ़ा देनी पड़ेगी। और ये देखिए मसाले भी भून चुके हैं, प्याज भी अच्छी तरह से भून चुकी है। अब सिंपल से आपको एक मैं ट्रिक बताती हूँ जिससे इसका टेस्ट कई गुना बढ़ जाएगा। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, ये देखिए अच्छी तरह से दाल भी हमारे पक चुके हैं। तीन से चार सीटी मैंने इसे लगा लिए थे, गैस की फ्लेम बिल्कुल ही लो करके। और ये देखिए अरबी के पत्ते भी अच्छी तरह से गल चुके हैं। उसके बाद थोड़ा सा मैश कर देना। मैश करेंगे ना तो बिल्कुल ही गाढ़ी सी ग्रेवी बनेगी, जिससे इसका जो टेस्ट है बहुत ही ज़्यादा बैलेंस हो जाता है। तो ये देखिए अच्छी तरह से अगर आपके पास घोटने का है तो इसे घोट सकते हैं, बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आता है। चना दाल से इसका जो टेस्ट है ना कई गुना बढ़ जाता है। और भी मैंने बहुत सारी अरबी की रेसिपी डाल रखी है, नहीं देखिए तो जाकर देख सकते हैं। और टेस्ट बढ़ाने के लिए मैंने डाल दिया इसमें इमली के पल्प। ये देखिए इमली को अच्छी तरह से आपको फूक भीगने के लिए छोड़ देना है और थोड़ी देर जैसे भीग जाएंगे ना उसके बाद पाँच से छः चम्मच दबा के मैंने डाल दिए हैं इसमें। ये देखिए इमली का पल्प। इमली के पल्प से क्या हो जाएंगे, एक तो खराश खत्म हो जाएगी और इसका जो टेस्ट है ना बिल्कुल ही बढ़ जाता है। कभी भी अगर आपने इस तरीके से नहीं बनाई है तो इमली डाल के कुछ रेसिपी बनाए कीजिए, बहुत ही टेस्टी लगती है। उसके बाद ये देखिए छौका वाले जितने भी थे ना सभी को मैंने डाल दिया है। अब इसे और भी मैं टेस्टी बनाने वाली हूँ, तो कैसे बनाने वाली हूँ और क्या चीज़ अब मैं ऐड करने वाली हूँ जिससे इसका टेस्ट बढ़ जाएगा। तो जितने भी एक्स्ट्रा है बिल्कुल भी नहीं फेंकेंगे और अच्छी तरह से धो धो के इसका इस्तेमाल करने वाले हैं। ये देखिए अच्छी तरह से करछी को फिर से पलटा और जितने भी तेल मसाले वगैरह लगे थे ना सभी को मैंने इसी में कवर कर दिया है, सभी को अच्छी तरह से डाल दिया है। अब ये देखिए अभी से इसका कलर देखिए कितना अच्छा आया है। फिर आपको एक चम्मच डाल देना है मक्खन। जी हाँ दोस्तों, बटर डाल देना है। बटर से इसका जो टेस्ट है ना कई गुना बढ़ जाएगा, खराश भी खत्म हो जाएगी और जो टेस्ट है ना, जो महक है बहुत ही गजब की आती है। अगर बटर नहीं है, देसी घी है तो देसी घी भी डाल सकते हैं। बहुत ही टेस्टी वाली अरबी की ये दाल की रेसिपी आपकी तैयार हो जाएगी। इसे दाल ही कहेंगे, चना दाल की बहुत ही टेस्टी दाल है। अगर कभी नहीं बनाई है तो एक बार आप ज़रूर बनाइएगा। तो मिलते हैं फिर से नेक्स्ट रेसिपी में। अगर ये रेसिपी पसंद आती है तो एक लाइक ज़रूर करें। इस रेसिपी को ज़्यादा पसंद बारिश में की जाती है। वैसे आप कभी भी बना सकते हैं, लेकिन बारिश में ये बहुत ही ज़्यादा मिलती है, इसीलिए इस पत्ते के साग खाते हैं और इसके जो डंठल है उसे बिल्कुल भी नहीं फेंकते हैं और उसकी बहुत ही टेस्टी सब्जी बना के खाते हैं। तो चलिए आज मैं आपको अरबी के डंठल की सब्जी बताने का तरीका बताऊंगी। इससे ना ही आपके गले में खराश होगी और इसका टेस्ट कई गुना ज़्यादा बढ़ जाएगा। आप महंगे महंगे हमेशा भाजी वगैरह खाते होंगे, लेकिन अगर आपने अरबी की भाजी नहीं खाई है, उसके डंठल के आपके सब्जी नहीं बनाई है तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो ये देखिए अरबी के डंठल को ले लिया है और अच्छी तरह से जैसे मैंने इसके ऊपर के छिलके हटाए ना, बस इसी तरह आपको हटा देने हैं। बिल्कुल ही आसान सी सिंपल सा मेथड है, जैसे मैंने आपको पहले बता दिया था। उसके बाद लेने हैं मिक्सर के पोट और ये देखिए ढाई सौ ग्राम मेरे अरबी के डंठल होंगे। तोड़ने के बाद उसके बाद मैंने डाल दिया है डेढ़ चम्मच कम से कम धनिया, चार से पाँच लहसुन की टुकड़े डाल दिए हैं, कलियां डाल दिए हैं, ताकि इसका जो सब्जी है बहुत ही टेस्टी बने। फिर मैंने डाला है एक चम्मच जीरा और टेस्ट बढ़ाने के लिए आपको डाल देने हैं टमाटर। ये देखिए मीडियम साइज़ के, बड़े साइज़ की मेरे पास टमाटर थी, मैंने एक का इस्तेमाल किया है। अगर आपके पास टमाटर नहीं है तो क्या करना वो भी मैं जानकारी दूंगी। उससे पहले आपको अदरक के टुकड़े लेने हैं और हरी मिर्च को लेना है और अच्छी तरह से पीस लेना है। फिर एक बड़े साइज़ की कढ़ाई लेने हैं जिसमें अच्छी तरह से भुना जा सके।
टेस्ट बढ़ाने के लिए मैंने सरसों के दाने डाल दिए हैं और सरसों को दानों को अच्छी तरह से तड़कने देना है। उसके बाद आपको डाल देने हैं मसाले। ये देखिए पीसे हुए मसाले जो अच्छी तरह से मैंने पीस लिए थे ना, टमाटर वगैरह डाल के उसे आपको डाल देना है और बहुत ही अच्छी तरीके से लगातार आपको चला चला के भून लेना है। बहुत ही कम समय में, बहुत ही कम मेहनत में ये सब्जी बहुत ही टेस्टी बनती है। कई बार आपने सहजन की रेसिपी बनाई होगी या फिर जो साग मिलते हैं उसके आपने डंठल भी खाए होंगे, लेकिन अगर इस तरीके से नहीं अरबी की कभी डंठल खाए हैं तो ज़रूर खाइएगा। थोड़ा सा मैंने टेस्ट बढ़ाने के लिए हींग डाल दिया है। ये काम आप शुरू में कर दें, जब सरसों डालेंगे ना तभी आप हींग को डाल दीजिए। मैं भूल गई थी इसीलिए मैंने बाद में डाला है। और ये देखिए सभी चीज़ों को मैं मसालों को आपको लगातार चला चला के अच्छी तरह से भूनना है, क्योंकि मसाले मैंने मिक्सर में पीस के लिए हैं ताकि ये कच्चे हैं मसाले, इसीलिए आपको भूनने में थोड़ा सा टाइम लगेगा। अगर पाउडर लेते तो जल्दी हो जाता। तो ये देखिए टमाटर भी अच्छी तरह से भून चुके हैं और जितने मसाले हैं अच्छी तरह से भून चुके हैं और बिल्कुल ही देखिए महक भी अच्छी से आ रही है और तेल अलग से हो चुके हैं। उसके बाद मैंने स्वाद अनुसार नमक डाला है और नमक डाल के फिर से आपको चला देना है। अब चलिए मैं वो जानकारी देने वाली हूँ जिससे आपको क्या हो जाएगा ना, ये सब्जी बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो मसाले में थोड़ा सा पानी डाल देना है, बिल्कुल ही कम पानी का इस्तेमाल करके ये सब्जी की रेसिपी बनती है। जितना भी पानी डाला है ना, बस इतना ही पानी थोड़े से और बाद में लगेंगे तो लगेंगे, नहीं तो उसके बिना ही ये सब्जी आप बना के तैयार कर लेंगे। आधा चम्मच से कम मैंने हल्दी का पाउडर डाला है और थोड़ा सा टेस्ट बढ़ाने के लिए काली मिर्च का पाउडर डाला है। अगर है तो ज़रूर डालिएगा, बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आता है। आधा चम्मच मैंने लाल मिर्च का पाउडर डाला है। अगर आप ज़्यादा तीखा खाते हैं तो थोड़ा सा आप ज़्यादा मात्रा ले सकते हैं, या फिर तीखा नहीं खाते हैं और कलर बिल्कुल ही परफेक्ट बनाना है ना, तो पूरी जानकारी मैं इस वीडियो में देने वाली हूँ कैसे बनाना है, क्या क्या मैंने और भी ऐड किया है जिससे ये सब्जी बिल्कुल भी खराब नहीं आएगी और टेस्टी भी बनेगी। तो ये देखिए मसाले अच्छी तरह से भून चुके हैं। उसके बाद अरबी के डंठल मैंने डाल दिए हैं। पानी वगैरह कुछ भी नहीं लगेगा और इसे आपको लगातार चला चला के भून लेना है। एक से दो मिनट जैसे ही भूनेंगे ना, बिल्कुल ही ये सॉफ्ट हो जाएगी और जो सब्जी की मात्रा भी आप ज़्यादा देख रहे हैं ना, थोड़ी देर में ये कम हो जाने वाली है। और हाँ, इस तरह की और भी आपको टेस्टी वाली सब्जी की रेसिपी देखनी है तो मेरे चैनल में आप ज्वाइन हो जाइए। बहुत सारी मैंने इस तरह की रेसिपी डाल रखी है, जो अगर आपने कभी सब्जी नहीं बनाई है तो मेरे चैनल में बहुत सारी है। नाश्ते की वेराइटी भी बहुत सारी है। और हाँ, इस रेसिपी को मैं शॉर्ट रेसिपी भी बना के डाल दूँगी, अगर नहीं देखी है तो जाके देख सकते हैं। एक से दो दिन के बाद मैं उसे भी अपलोड कर देती हूँ। तो ये देखिए अच्छी तरह से मैंने मसाले के साथ अरबी को आपको पका पका के कवर करना है और भून लेना है, क्योंकि इसमें पानी का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं होने वाला। और ये देखिए अभी आप देख सकते हैं अरबी की जो क्वांटिटी थी वो पत्ते की वो थोड़े से कम हो चुके हैं डंठल की। और ये देखिए टेस्ट बढ़ाने के लिए मैंने डाल दिया गरम मसाला और अच्छा सा कलर के लिए मैंने डाल दिया है कश्मीरी लाल मिर्च। अगर है तो ज़रूर डालिएगा, बहुत ही अच्छा सा कलर आता है। ये देखिए सभी चीज़ों को मैंने डाल के अच्छी तरह से आपको भून लेना। हल्का सा अगर पानी लगे तो हल्का सा डाल सकते हैं, ज़्यादा पानी की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि ये पानी की ही सब्जी है, बिल्कुल ही पानी में ही उगते हैं, तो बहुत ही ज़्यादा पानी मात्रा में ये डंटियों में होता है। तो ये देखिए अच्छी तरह से पका पका के आपको लगातार चलाते रहना है और उसके बाद आपको थोड़ा सा डाल देना है गरम मसाला, ताकि इसमें बहुत ही अच्छी सी महक आए और इसका जो टेस्ट है कई गुना बढ़ जाए। ये देखिए, अब तो सभी चीज़ें मैंने डाल दिया है। अब इसकी kharas कैसे कम की जाए, अब मैं वो जानकारी देने वाली हूँ। और सब्जी को अगर टेस्टी नहीं बनती है और टमाटर नहीं है तो उसकी भी जानकारी देने वाली हूँ। तो अच्छी तरह से जितने भी डंठल थे अच्छी तरह से गल चुके हैं, अगर नहीं गल रहे हैं तो थोड़ी देर और गला ले। उसके बाद आपको डालना है दो चम्मच दही। ये देखिए, बहुत ही कम दही का इस्तेमाल किया है। गैस की फ्लेम बिल्कुल ही लो रहेगी। अगर टमाटर नहीं है तो दही से आप इस रेसिपी को टेस्टी बना सकते हैं। अगर दही भी नहीं है तो एक चीज़ मैं और अभी डालने वाली हूँ जिससे इसका टेस्ट कई गुना बढ़ जाता है। और हाँ, अगर आपके पास तीनों चीज़ है ना तो तीनों चीज़ जैसे मैंने डाला है ना वैसे ही डालिएगा, बहुत ही टेस्टी लगती है। लेकिन ऑप्शन के रूप में मैं बता रही हूँ, अगर टमाटर नहीं है तो दही डालना है और दही नहीं है तो एक चीज़ और मैं डालने वाली हूँ, तो ये है आपके आमचूर के पाउडर। अगर नहीं है तो ज़रूर डालिएगा, थोड़ा सा मैंने डाला है, वीडियो मेरी स्किप हो गई। तो चीज़ें डाल के अच्छी तरह से ये सब्ज़ी बना के तैयार कर ले। arbi ke patte की जब भी कोई रेसिपी बनाए तो क्या हो जाती है, एक दिक्कत होती है कि हमेशा इसमें kharas होती है, मुंह में जैसे ही खाए ना तो खुजली होने लगती है। लेकिन अगर मेरे तरीके से बनाएंगे ना तो कभी भी kharas नहीं होगी। और मैं इसकी सब्जी बनाने वाली हूँ, अब बहुत ही शॉर्टकट तरीके से बनाने वाली हूँ, ना इसे भापेंगे, बहुत ही घंटों की मेहनत बिल्कुल भी नहीं होगी और बिल्कुल ही शॉर्टकट तरीके से मछली से भी ये टेस्टी रेसिपी बनाने वाली हूँ। तो ये तो arbi ke patte को धो के साफ कर लेना है और उसके बाद आपको लेने हैं बेसन। अगर एक arbi ke patte हैं ना तो दो चम्मच आपको बेसन लगेंगे, तो आपको जितने arbi ke patte लिए हैं उससे आपको डबल आपको ले लेने हैं। ये देखिए बेसन, और बेसन में स्वाद अनुसार आपको डाल देने हैं नमक। और नमक डालने के बाद अब आपको क्या-क्या चीज़ डालने हैं जिससे इसका टेस्ट है कई गुना ज़्यादा बढ़ जाने वाला है। तो सबसे पहले आपको हल्दी का पाउडर डालना है, मिर्ची पाउडर डालना है। ये देखिए आपको तीखा अनुसार आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। मैंने चार arbi ke patte का इस्तेमाल किया है, उसी के अनुसार मैं बता रही हूँ। आधा चम्मच मैंने डाल दिए इसमें जीरा का पाउडर, आधा चम्मच के करीब थोड़े से कम थे मेरे पास धनिया के पाउडर। और ये देखिए सभी चीज़ों को डालने के बाद टेस्ट बढ़ाने के लिए आपको लहसुन और अदरक का पेस्ट जरूर डालना है। तो एक चम्मच मैंने वो भी डाला है। और बिल्कुल भी kharas ना हो, बिल्कुल भी गले में ना लगे तो आपको क्या करना है, इमली को अच्छी तरह से भिगो देने हैं और इसको रस को आपको ले लेना है। देखिए तीन से चार चम्मच मैंने डाला है, एक भी आपकी kharas की शिकायत नहीं होगी। और ये जो रेसिपी है ना बहुत ही टेस्टी बनती है, बिल्कुल ही चटपटी बनती है। तो ये देखिए हल्का सा आपको पानी डालना है, ज़्यादा पानी इसमें नहीं पड़ता है। और ये देखिए बहुत ही कम पानी डाल के इसे अच्छी तरह से आपको इसे मिक्स कर लेना है। ये देखिए बहुत ही अच्छी तरह से फेंटना है, जितनी अच्छी तरह से फेंटेंगे उतनी ये फ्लफी बनेगी। तो आपको एक बात का आपको ध्यान रखना है, लगातार चलाते हुए एक से दो मिनट अच्छी तरह से फेंट लेना है। मैंने अरबी की रेसिपी की बहुत सारी रेसिपी डाल रखी है, पत्ते की, डंठल की, अगर नहीं देखी है तो जाके देख सकते हैं, साग कैसे बनाते हैं, सब्जी कैसे बनती है, और इसकी भी मैं आज सब्जी बनाने की रेसिपी बताने वाली हूँ। तो ये देखिए सरसों तेल को बहुत ही अच्छी तरीके से गर्म करना है और बिल्कुल ही शॉर्टकट तरीके से मैं बताने वाली हूँ, बिल्कुल भापने की जरूरत नहीं है और बहुत ही शॉर्टकट तरीके से मैं बताने वाली हूँ इस रेसिपी को। तो ये देखिए छोटे arbi के patte के लिए है, ज़्यादा बड़े भी नहीं है, ज़्यादा छोटे भी नहीं है, मीडियम साइज के होंगे। तो ये देखिए बीच में आपको arbi ke patte को लगा देना अच्छी तरह से। ये देखिए जैसे मैं लगा रही हूँ बस इसी थोड़े से लगाने में दिक्कत होंगे तो आप पलट के भी लगा सकते हैं, कोई बात नहीं। अगर पलट के लगाएंगे तो बहुत ही जल्दी लग जाएंगे और इसी तरह भी लगाएंगे तो कोई भी दिक्कत नहीं होगी, तो भी अच्छी तरह से लग जाती है। तो ये देखिए चारों तरफ से हल्का हल्का सा आपको क्या करना है, बेसन लेना है और साइड साइड से इसे अच्छी तरह से पैक कर देना है। ये देखिए अच्छी तरह से, ये देखिए मैंने कैसे बनाया चार कोण आकार में, बस इसी तरह आपको बनाने हैं। हर बार आपने arbi ke patte को भाप के पकाया होगा कि शायद kharas ना हो और थोड़ा से ज़्यादा टेस्टी बने। लेकिन अगर कभी भी आपने इस तरह से नहीं बनाए हैं, इसमें बिल्कुल भी मैं भापने वाली नहीं हूँ और डायरेक्ट इसे फ्राई करने वाली हूँ, बिल्कुल ही मछली के जैसे टेस्टी बनती है और kharas kharas बिल्कुल भी नहीं आएगा। और जो सब्जी है ना, सब्जी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। अगर नहीं बनाई है तो एक बार ज़रूर बनाइए। तो ये देखिए एक साइड सीख गए हैं, फिर आपको क्या करना है, पलट देना है और इसे अच्छी तरह से गोल्डन होने तक आपको सेक लेना है। तो देखिए तीनों चारों पत्ते को मैंने अच्छी तरह से सेक लिया है। मेरे पास समय कम है तो आप अच्छी तरह से सेक के इसे निकाल सकते हैं। तो ये देखिए अच्छी तरह से दो तीन जैसे भी आप धीरे धीरे बनाएंगे ना, अच्छी तरह से सीख जाएंगे। ये देखिए एक भी नहीं टूटने वाले हैं और बहुत ही टेस्टी है और बहुत ही जल्दी बनती है ये रेसिपी। और सब्जी की भी रेसिपी मैंने डंठल की जो सब्जी होती है ना, कभी नहीं बनाए है तो ज़रूर बनाइएगा। और arbi ke patte ke pakode की रेसिपी मैंने पहले डाल रखी है, नहीं देखिए तो जाके देखिए, बिल्कुल ही गुजराती स्टाइल में मैंने बनाया है। तो देखिए अच्छी तरह से मैंने भून के निकाल लिया है। फिर से मैंने थोड़ा सा सरसों का तेल ऐड कर दिया है। टेस्ट बढ़ाने के लिए मैंने सरसों के दाने भी डाल दिए हैं। और अच्छी तरह से तड़कने के बाद आपको दो लौंग डालना है। लौंग से बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आता है, है तो ज़रूर डालिएगा। एक प्याज को मैंने अच्छी तरह से छोटे छोटे टुकड़े में कट करके डाल दिया है और अच्छी तरह से मैं भून रही हूँ। ये देखिए अच्छी तरह से प्याज को गलाना है, गलाएंगे तो इसकी ग्रेवी है ना बहुत ही टेस्टी बनती है। उसके बाद अगर टमाटर है तो टमाटर डाल सकते हैं, नहीं है तो प्याज की मात्रा थोड़ी सी आपको बढ़ा देनी है। सबका ऑप्शन मैं बताने वाली हूँ। महंगे अगर टमाटर हो गए हैं, नहीं है घर में तो कोई बात नहीं है, तो भी ये रेसिपी आपकी टेस्टी बनने वाली है। तो ये देखिए अच्छी तरह से मैंने कर दिया है। उसके बाद मैंने लहसुन और अदरक का पेस्ट डाला है, एक चम्मच के करीब डाला है, उसे भी आपको अच्छी तरह से भून लेना है। सभी चीज़ों को, प्याज को, टमाटर को और मसाले को, जब इसका जितना भी कच्चापन फ्लेवर है ना, सबसे पहले आपको हटाने हैं। और हाँ, इस तरह की रेसिपी और भी देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल में पड़ी है, जाकर देख सकते हैं। और ये रेसिपी अगर पसंद आती है तो एक लाइक अभी कर सकते हैं। तो ये देखिए स्वाद अनुसार नमक डाला है, पत्ते में भी मैंने नमक डाला है तो आपको हिसाब से लेना है। और ये देखिए अच्छी तरह से गलाना है। अगर गलाने में दिक्कत हो रही है तो आपको क्या करना है, थोड़ा सा पानी डालना है और अच्छी तरह से प्याज को, टमाटर को अच्छी तरह से गला लेना है। फिर मैंने आधा चम्मच फिर से हल्दी पाउडर डाला है और फिर आधा चम्मच मैंने लाल मिर्च का पाउडर डाला है, आधा चम्मच धनिया पाउडर डाला है और आधा चम्मच मैंने थोड़ा सा ज़्यादा जीरा का पाउडर डाला है। थोड़ा सा मैंने काली मिर्च का भी पाउडर डाला है। अगर आप डालते हैं ना तो रेसिपी कोई भी बनाए सब्जी की, अगर काली मिर्च का इस्तेमाल करते हैं, एक तो आयुर्वेदिक है और इसका जो टेस्ट है ना बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है, इसीलिए थोड़ी सी कोशिश करें कि काली मिर्च का उपयोग हमेशा करें। ये देखिए अच्छी तरह से फिर मैंने पानी डाल दिया है और अच्छी तरह से आपको भून लेना। मसाले को अच्छी तरह से जितनी अच्छी तरह से भूनेंगे उससे इसका जो टेस्ट है बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाएगा। अब क्या हो जाती है कि बहुत ही ज़्यादा kharas आती है, कभी भी आप अरबी की sabji बनाते हैं kharas आती है, तो पहले तो मैंने इमली डाल दिया है। अब इसे क्या करना है, अच्छी तरह से भूनना है। उसके बाद टेस्ट बढ़ाने के लिए मैंने डाल दिया है ये देखिए गरम मसाला। गरम मसाला डालेंगे ना तो बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आएगा और जो इसकी ग्रेवी है ना बहुत ही टेस्टी बनती है। और मैंने अरबी के बहुत सारी रेसिपी भी डाल रखी है, नहीं देखे तो जाके देख सकते हैं। ये देखिए थोड़े से मैंने कश्मीरी मिर्च को भी डाल दिया है, अगर है आपके पास तो ज़रूर डालिएगा, बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आता है। और जिसमें मैंने अच्छी तरह से पकौड़े को बनाया था ना, उसी में थोड़ा सा मैंने पानी डाल दिया है, कुछ भी ऐड नहीं करना। उसी में थोड़ा सा जो बेसन बचे हुए थे, हल्के से बचे हुए थे, ज़्यादा नहीं थे, मैंने उसमें थोड़ा सा पानी डाल दिया है। उसके बाद क्या करना है, अच्छी तरह से आपको उसी को बर्तन को धो लेना है और इसमें डाल देना है। इससे क्या हो जाएंगे, एक तो आपकी ग्रेवी बहुत ही टेस्टी बनेगी और ग्रेवी है ना वो थोड़ी सी थिक भी हो जाएगी, गाढ़ी भी हो जाएगी। तो अच्छी तरह से एक उबाल आने देना है। और ये देखिए बहुत ही अच्छी तरीके से बना लिया है।
आप चाहे तो इसे कच्चा भी खाएंगे ना तो कोई भी जलन नहीं होने वाली, एक भी kharas नहीं होंगे और बहुत ही टेस्टी भी लगती है। तो ये देखिए अच्छी तरह से मैंने छोटे छोटे टुकड़े में कट कर लिया है। अगर आप चाहें तो बड़े टुकड़े में भी काट सकते हैं, आपकी मर्जी है। तो ये देखिए अच्छी तरह से एक उबाल आ चुका है। फिर से मैंने इस्तेमाल किया है इमली के पल्प का। इमली के पल्प से इसका जो टेस्ट है ना बिल्कुल भी टेस्टी बढ़ जाता है। अगर कभी भी आपकी कोई भी सब्जी kharas वाली बनती है, जैसे सूरन की सब्जी हो गई, कोचई की हो गई, तो आप क्या करना, थोड़े से इमली के पल्प डाल दीजिएगा। इससे क्या हो जाएगी, बिल्कुल भी kharas नहीं होगी और जो टेस्ट है ना बिल्कुल ही टेस्ट बढ़ जाता है इससे। अगर आपने कभी कोशिश नहीं की है तो ज़रूर कीजिएगा। तो देखिए सभी पत्ते को मैंने डाल दिया है। अरे एक उबाल आने तक आपको ढक के पकाना है अच्छी तरह से। तो एक से दो मिनट में ये अच्छी तरह से पक के तैयार हो जाएगी। तो बहुत ही टेस्टी चावल के साथ आप इसे गर्मा गर्म सर्व कर सकते हैं। तो ये देखिए थोड़ा सा अगर ग्रेवी आपको ऊपर में नहीं है तो थोड़ा सा हल्के से आपको ऊपर में डाल देना है। बहुत ही कम ग्रेवी रखी है मैंने, ज़्यादा नहीं रखी है। तो बहुत ही टेस्टी, मछली से भी ये टेस्टी लगती है रेसिपी। अगर कभी भी नहीं खाए ना तो एक बार ज़रूर खाइएगा। मैंने बहुत सारी अरबी की रेसिपी डाल रखी है मेरे चैनल में, आप जाकर देख सकते हैं। और ये रेसिपी अगर पसंद आती है तो एक लाइक अभी कर दें। तो मिलते हैं फिर से।